दोस्तों आज हम जानें कैसे छे कारण जिनके वजे से आपके घर में आ सकती है गरीबी सबसे पहला कारण होता है अगर आपके भी घर में सूखे हुए पेड़ है खासका तुलसी का पेड़ अगर आपके घर में सूख रहा है तो ध्यान दीजिए कि यह नेगेटिविटी दि इंगिजरुत है यह आपके घर में गरीबी ला सकता है दूसरा पुंन आदा ईधालोश्तों मिरर का आपके बैडरूम। में वास्तूब नहीं हुना चाहिए और अगर मीरे है तो वो बैड़ को फेस नहीं करता हो अगर के घर में आपके बैडरूम में मिरन व हुआ है और वो बैल्ड को फेस कर रहा है तो वो आपके घर में एक गृबी का राणख बन सकता है उसको आज ही ढके यह उसको हटये महां से तीसरा पॉ Mississippi दोस्तों इसमें बैड का कि आपके बेड रूम में जो रखा हुआ है उसके बैक साइड में आपके पास स्पेस नहीं होना चाहिए वो दिवार से लगता हुआ होना चाहिए लगता हुआ हमारे लगाके ही रखिए चौधा उसमें कुछ भी करकर हमारी गैस फे गिर रहा है वो बर्नर में जमा होता जाता है और वो गैस बर्नर जलना कम हो जाता है अगर आपके भी घर में यसा है तो उसको आज ही ठीक कराए यह कारण बन सकता है घर में गरीवी का फिफ्ट पॉइंट आता है दोस्तो टॉयलेट डोर का आपके घर में जितने भी टॉयलेट है उनके दरवाजे आपको बंद करके रखने हैं अगर उनके डोर्स खुले रहते हैं या उसमें क्रैकिंग की साउंड आती है खोलने और बंद करने में तो उसको आज ही रिपेर करे ठीक करें उसमें ऑइलिंग करिए प्रॉपर तरीके से जिससे उसमें आवाज ना आए और दूसरा टॉयलेट और बाथरूम के डोर समेशा क्लोज करके रखें यह मेजर टिफेक्ट होता है वास्तू का जो कि आपके घर में गरीबी ला सकता है सिक्ष्ट पॉइंट आता है तो वो ऐस पर वास्थू बलत है वो घर में प्रॉब्लमि स्ला सकता है वो मनी की प्रॉब्लम असन को फ Communists की प्रॉब्लमि असकती है थैंक यूऊ for watching this video अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आप इसको लाइक करें शेयर करें कमेंट करें नीचे और सब्सक्राइब करना ना भूले चैनल को